सांसद महोदय का लगभग इस क्षेत्र में कितना देखे गए वो जो पुराने सांसद? चूंकि देखिए जो सांसद थे उन्हीं से सवाल किया जा सकता है, तो यहाँ क्षेत्र में कितना दिखे वो?
सांसद महोदय अभी जो है कि वो विषय जो पुराना थे उनको बारे में बात कर रहे हैं।
हाँ हाँ वही उन्हीं सुनील सुनील सिंह के बारे में।
पुराना सुनील सिंह। सुनील सिंह के तो बारे में बताए सर कि मतलब यहाँ जो देखिए हम लोग के लिए
वो बराबर मतलब इस क्षेत्र का दौरा करते थे।
बराबर नहीं करते थे। देखिए जो भी आता है नहीं, ये मोदी के नाम पर हम लोग को वोट दिया जाता है, कोई सांसद को नहीं देखा जाता है, सांसद बिहार का हो या jharkhand का हो।
अच्छा अभी अभी आप एक मुद्दे पर आप सवाल किए, आपने कहा कि मोदी के नाम पर वोट देखते हैं, सांसद कौन है उसको नहीं देखते।
हाँ बिल्कुल, उसको नहीं देखा जाता है।
अगर आप आप अपनी बेटी की शादी के लिए जा रहे हैं तो आप किसको देखेंगे, अपना दामाद को देखेंगे या फिर उसका जो ससुर होगा उसको?
हाँ नहीं देखिए पूरा परिवार को देखना होगा, पूरा फैमिली को किस तरह का सब है, ऐसा नहीं है कि खाली
तो फिर चुनावी प्रक्रिया में मोदी जी को क्यों देखेंगे, सांसद को क्यों नहीं देखेंगे?
मोदी जी को इसलिए देखा।
कुछ लोग बोलते हैं, जो भाजपा विरोधी लोग हैं, वो बोलते हैं कि जहां लोग अशिक्षित हैं वहीं भाजपा का सीट सुरक्षित है, इसको आप जानते हैं?
हाँ, ये तो बात सही है। जहाँ
क्यों ऐसा लोग कहते हैं?
जैसे कि अशिक्षों में मोदी मोदी और राम राम चल रहा है, ये अशिक्षों में है। जो शिक्षित युवा हैं, चाहे आदिवासी हो चाहे हरिजन का हो, जहाँ शिक्षित हैं वहाँ मोदी जी।
कि आप बताएं कि इस लोकतंत्र में इस जो माहौल चल रहा है, लोकतंत्र का महापर्व चल रहा है, क्या किस खेमे में लग रहा है ये वोट जाएगी इस बार चतरा लोकसभा चुनाव के लिए?
जी। देखिए चतरा लोकसभा का तो अभी दो ही पार्टी जो है, एक congress एक bjp.
तो आप लोगों का मूड क्या है?
हम लोग का मूड है महागठबंधन की ओर हम हैं।
महागठबंधन क्यों, महागठबंधन क्यों जरूरी है?
जी। इसलिए कि भाजपा सरकार बहुत तानाशाही में है, हर चीज़ को वो अपने अंडर में करना चाह रहा है। चाहे जैसे मैं मान लिया आरक्षण का लोग कह रहा है, लोग सुन रहे हैं कि इसको समाप्त हो जाएगा, संविधान को बदल देगा, बात भी सही है, हर आदमी को मनमानी कर रहे हैं, जो उनका मूड में आ रहा है, जो दुश्मन है उसको जेल भेजो।
जैसे, जैसे अच्छा,
हेमंत सोरेन पर कोई मने कुछ लगा नहीं आरोप और जेल में है, हाँ, जेल में है।
मतलब आरोप सिद्ध नहीं हुआ लेकिन जेल में है।
केजरीवाल भी देखिए वैसी हो गया।
केजरीवाल जी भी।
इस तरीका से जो जो व्यक्ति गलत है वो तो जेल में रहेगा तो कोई बात नहीं है, जो सही व्यक्ति है उसको जेल में भेज दे रहा है, वो अच्छा काम कर रहा था हमारा jharkhand प्रदेश में और उसको जेल भेज दिया जा रहा है।
और गरीब को और गरीब बनाने के षड्यंत्र से bjp की सरकार जो है उस पूरे भूमि को जो आदिवासियों के लिए दिया गया था ज़मीन, उस भूमि को जो है सो वह अथी भूमि बैंक के नाम माध्यम से वो अपने कब्जे में कर ली और उस सारे ज़मीन को जो है सो अडानी और अंबानी जैसे बड़े बड़े कंपनियों के बीच में हस्तांतरित करेगी और वहाँ पर जो है से गरीब को जो है सो और।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं the news revolution, जनता की आवाज। और इस वक्त मैं जनता की आवाज को लेकर चतरा लोकसभा क्षेत्र के ये बरवाडीह प्रखंड है, जहां पर इस बरवाडीह प्रखंड में पंद्रह पंचायत है। मैं थोड़ा सा जानकारी दे दूं इस प्रखंड के बारे में। पंद्रह पंचायत है जिसमें लगभग बारह पंचायत ऐसे हैं जो रिजर्व है, यानी कि आदिवासी रिजर्व है। और अगर हम इस क्षेत्र में विधानसभा की बात करें तो ये मनिका विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है और ये मनिका विधानसभा क्षेत्र भी आदिवासी रिजर्व है। और यहाँ के हम आदिवासियों, आदिवासी लोगों से हम बात करेंगे। अभी मैं बेतला पंचायत के कुटमू ग्राम में उपस्थित हूँ और ये कुटमू भी है तो कहीं ना कहीं ये आदिवासी बहुल एरिया है, जहाँ पर चेरो, जो चेरो जनजाति है वो यहाँ पर वास करता है। हमारे बीच कुछ जनप्रतिनिधि भी हैं बैठे हुए, हम उनसे ही बात करेंगे कि इस बार लोकसभा में जनता का मूड, जनता का जो रुझान है वो किसके प्रति है, india गठबंधन के प्रति या फिर एनडीए के प्रति। हम बात करेंगे। हमारे बीच संजय सिंह जी हैं, मैं इनसे पहले बात करूंगा। वार्ड सदस्य भी हैं और कहीं ना कहीं पंचायत चुनाव के पंचायत चुनाव के तहत ये चुन कर आए हैं और जनता का कहीं ना कहीं इनके पास कुछ जानकारियां होगा और इनका भी विचार कहीं ना कहीं इस लोकसभा के लिए कुछ ना कुछ तो सोच रखते होंगे। सबसे पहले स्वागत है संजय जी आपका द न्यूज़ रेवोल्यूशन में।
मैं नमस्कार जोहार करता हूँ।
जी जोहार, बिल्कुल। हम आपसे कुछ बात करेंगे क्योंकि ये आ, आदिवासी रिजर्व सीटें हैं। आप आ, हम जहाँ तक जानते हैं कि ये बरवाडीह पंचायत है और इसमें करीब बरवाडीह प्रखंड है और इस इस प्रखंड में पंद्रह लगभग लगभग पंचायत है। पंद्रह पंचायत जो है उसमें लगभग बारह पंचायत ऐसे हैं जो रिजर्व है, मतलब आदिवासी रिजर्व है। अभी जो चतरा लोकसभा चुनाव, palamu के बाद चतरा लोकसभा चुनाव का ये पांचवा चरण में ये चुनाव होने वाला है, तो आप लोगों का क्या रुझान है, किसके प्रति ज्यादा रुझान है और किस मुद्दे को लेकर आप लोग आ, किसी भी पार्टी को या किसी भी आ, दल को आप लोग सपोर्ट करेंगे? तो किस
हम लोग देखिए, हम लोग bjp का हैं।
छोड़ दिया, कोई दिक्कत नहीं, आवाज आ
अच्छा अच्छा ठीक। हम लोग bjp का हैं और bjp का इसलिए है, bjp का हम लोग काम दिख रहा है और सलाह हम लोग का विकास दिख रहा है। bjp जो काम करता है हम लोग के लिए, है ना, हम लोग का पार्टी जो काम करता है, आज तक जो सत्तर साल से जो सरकार रहा congress का, congress का हम लोग को कुछ काम नहीं दिखा, उसमें गरीबी ही गरीबी दिखा। अब
अच्छा, आपने कहा कि जो bjp का काम है, हम आपसे पूछना चाहेंगे कोई पांच काम ऐसा भाजपा का बता दीजिए जो अभी इस वक्त हुआ हो।
bjp का काम ऐसा है, देखिए हम लोग का राशन इन्होंने पहला चीज की फ्री दिला रहा है।
राशन तो पहले भी मिलता था,
पहले मिलता था पाँच रुपये केजी मिलता था, आज फ्री में मिल रहा है।
ठीक है,
दाल मिलता है, नमक मिलता है और इन्होंने रोड बनाया, पानी देने का काम किया है, घर घर नल जल और लाइन बढ़िया से व्यवस्था किया है।
और
एक एक घर में बीस गो पोल लगेगा तो ये लाइन देने का काम किया है।
और
और इन्होंने देखे आपका रोड जो बनाया दिल्ली से लेके कोलकाता तक, कोलकाता से लेके इधर पूरा देहात देहात में फोर लाइन घुसने लगा।
अच्छा ये ये तो आप आ, मतलब एक तरीके से कहिए कि देश की बात कर रहे हैं। इस क्षेत्र के अंतर्गत आपने क्या विकास देखा जो आ, पिछले सांसद कौन थे पहले ये बताइए।
क्षेत्र पिछले तो सुनील सिंह थे।
तो सुनील सिंह का कोई पांच काम बताइए मुझे।
सुनील सिंह जो हम लोग का अभी राजा मेदिनी राय का जो है, जो मूर्ति यहाँ बना हुआ है अभी कुटमू मोड़ में, वो अभी दिख रहा है।
कहाँ पर? अच्छा वो सांसद के थ्रू बनाया गया है।
सांसद के थ्रू बना, सुनील सिंह ने बनवाया था उन्होंने मूर्ति को, है ना।
हम्म,
उस पर अभी हम लोग रखते हैं, पूरा गर्व रखते हैं कि चलिए एक सांसद बने थे तो हम लोग को दिए, है ना।
हाँ बिल्कुल।
हम्म।
अच्छा एक चीज़ और हम आपसे पूछना चाहेंगे, शिक्षा के क्षेत्र में क्या आपके सांसद महोदय शिक्षा के क्षेत्र में कुछ किए?
शिक्षा के क्षेत्र में देखिए हम लोग ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, ठीक है। हम लोग अपना काम से भी ज़्यादा मतलब रखते हैं और ज़्यादा दुनियादारी और ज़्यादा राजनीतिक से मतलब नहीं रखते। हम लोग गरीब परिवार से हैं, ठीक है, इसीलिए इतना इस सब के लिए जानकारी नहीं है, तो ज़्यादा हम इसलिए इसके बारे में नहीं बता पाएंगे।
मतलब मतलब शिक्षा के क्षेत्र में ऐसा कुछ नहीं लगा आपको?
हाँ, लेकिन हम लोग को bjp के मालूम है कि हम लोग के लिए काम किया है और करते आ रहा है और करेगा।
और आपने तीन काम बताया, एक तो बोला कि बिजली पानी मिल गया, एक बोला कि राशन फ्री मिल गया, तो बिजली पानी और राशन दो चीजें तो मुझे दिखा, एक सड़क भी दिखा, तीन चीजें, दो चीजें और बताइए।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। सड़क भी दिखाई दिया। दो चीज और मान लीजिए जो पहले लूटपाट होता था वो लूटपाट नहीं हो रहा है। कहीं भी आप बरबड़ी आप जा नहीं सकते थे, छुरियाही में आपको लूट के मार के घसोट के कर देता था, वो चीज बंद हो गया,
मतलब शासन व्यवस्था जो है वो थोड़ा सुदृढ़ हुआ है।
पूरा सुधर गया। कहीं भी लड़की आज डालटेंगा जाना है किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, बरवाड़ी जाना है किसी तरह का कोई लूटपाट नहीं होता है। हम बारह बजे रात के आ जाते हैं, ट्रेन से उतरते हैं तो वहाँ से भी चले आते हैं, है ना। यही सब व्यवस्था दिखता है तो अच्छा लगता है।
मतलब अच्छा, अब आपने स्थानीय लेवल पे यही कहा कि रोड, सड़क और पानी और सुरक्षा का व्यवस्था उन्होंने किया।
जी। सुरक्षा, हम्म हम्म।
सांसद महोदय का लगभग इस क्षेत्र में कितना देखे गए वो जो पुराने सांसद, चूंकि देखिए जो सांसद थे उन्हीं से सवाल किया जा सकता है, तो यहाँ क्षेत्र में कितना दिखे वो?
सांसद महोदय अभी जो है कि वो विषय जो पुराना थे उनको बारे में बात कर रहे हैं।
हाँ हाँ, वही उन्हीं सुनील सुनील सिंह के बारे में
पुराना सुनील सिंह, सुनील सिंह के तो बारे में बताए सर कि मतलब यहाँ जो देखिए हम लोग के लिए
वो बराबर मतलब इस क्षेत्र का दौरा करते थे।
बराबर नहीं करते थे। देखिए जो भी आता है नहीं, ये मोदी के नाम पर हम लोग को वोट दिया जाता है, कोई सांसद को नहीं देखा जाता है, सांसद बिहार का हो या jharkhand का हो।
अच्छा, अभी अभी आप एक मुद्दे पर आप सवाल किए, आपने कहा कि मोदी के नाम पर वोट देखते हैं, सांसद कौन है उसको नहीं देखते।
हाँ बिल्कुल, उसको नहीं देखा जाता है।
अगर आप आप अपनी बेटी की शादी के लिए जा रहे हैं तो आप किसको देखेंगे, अपना दामाद को देखेंगे या फिर उसका जो ससुर होगा उसको?
हाँ नहीं देखिए पूरा परिवार को देखना होगा, पूरा फैमिली को किस तरह का सब है। ऐसा नहीं है कि खाली
तो फिर चुनावी प्रक्रिया में मोदी जी को क्यों देखेंगे, सांसद को क्यों नहीं देखेंगे?
मोदी जी को इसलिए देखा जाता है कि मोदी के तहत सारा चीज यहाँ उपलब्ध होता है और आता है।
मतलब
हाँ, अभी जो आता है देखिए मोदी सरकार क्या करता है, ये किसान पीएम किसान जो दो दो हज़ार रुपया पर महीना तीन महीना में दो दो हज़ार रुपया डालाता है हम लोग को।
अच्छा आप किसान की बात कर रहे हैं एक चीज़ और हम आपसे जानना चाहेंगे।
हाँ।
अभी आप सुने होंगे चूँकि आप नॉलेज रखते हैं बाहर का भी तो अभी एक किसान तीन काल, कानून जो है वो पास हुआ था जिसके विरोध में हमको लगता है कि नहीं पे भी तो आ, करीब करीब तेरह महीना जो है वो आंदोलन चला था आपको पता होगा हरियाणा और दिल्ली के बॉर्डर पे।
जी। जी। जी।
तो अगर आप कह रहे हैं कि किसानों के लिए उन्होंने अच्छा किया तो वहाँ के किसान क्या बेवकूफ़ थे कि वो लगातार करीब करीब तेरह महीना आंदोलन किया और उसमें करीब करीब सात सौ लोगों की मृत्यु भी हुई तो इसको आप किस रूप में देखते हैं?
देखिए सर इतना हम तो बोले पहले कि हम लोग देखिए ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है और हम लोग ज़्यादा नहीं रखते हैं उतना। माने मायना उसका हम लोग नहीं रख पाते हैं ठीक है। और हम देखिए नेता नहीं है ठीक है। हम नेता नहीं हैं हम लोग अपने पंचायत के स्तर में काम करते हैं। इतना पंचायत के स्तर से पूछा जाए हम लोग से तो हम लोग खुद ब्यौरा पंचायत के अंदर का दे सकते हैं। प्रखंड के भी बारे में पूछेगा तो छोटा प्रखंड नहीं है हम लोग के लिए बहुत बड़ा प्रखंड है।
अच्छा हाँ ठीक है प्रखंड के लिए आप आप, आप याद दिलाए।
हाँ।
ये पूरा जो प्रखंड है उसमें हम देख पा रहे हैं कि प्रखंड में दस पंचायत पंद्रह पंचायत है जिसमें बारह पंचायत रिजर्व है। और आपको क्या लगता है कि आदिवासियों के लिए रिजर्वेशन ज़रूरी है?
रिजर्वेशन तो ज़रूरी है सर आप आदमी को देखिए यहाँ देखते हैं मोदी सरकार को ठीक है।
ठीक है हम आपकी बात मानते हैं। रिजर्वेशन ज़रूरी है?
ज़रूरी है लेकिन
जो बड़े नेता हैं ये भाजपा के आ, क्या नाम है उनका अमित शाह उनका एक स्टेटमेंट आया है कि 2024 में सरकार बनेगी और आदिवासी एसटी एससी और ओबीसी की जो रिजर्वेशन है उसको हम समाप्त कर देंगे।
हाँ।
उसको किस तरीके से देख रहे हैं
नहीं नहीं ऐसा तो नहीं है सर कि समाप्त कर देंगे। देखिए कहना और करना अंतर है। आप जो बात बोलते हैं कि हम ये कर देंगे वो कर कहने में और करने में बहुत बड़ा अंतर है। इसलिए वहाँ मुद्दा पर जाइएगा तो समझ में आ जाएगा खुद।
मतलब आपको आप ये कह रहे हैं कि मतलब उन उनका कहना और कथनी जो कथनी है और करनी में फ़र्क है।
है। हाँ फ़र्क है बहुत बड़ा फ़र्क है ऐसा नहीं है।
बिल्कुल देखिए अभी अभी आप सच्चाई बोले कि उनका जो कह, करनी और कथनी में फ़र्क है।
समझे? बहुत बड़ा फ़र्क है।
एक एक चीज़ और हम आपसे बात करेंगे। आ, अभी बहुत इस क्षेत्र के अंतर्गत चला कि नोटबंदी हुआ था याद है आपको?
जी जी नोटबंदी बढ़िया से याद है कैसे ना?
तो नोटबंदी में आ, मोदी जी क्या बोले थे पता है? कि ये काला नोटबंदी होगा और पूरे देश से काला धन जो है वो वापस आएगा और हर लोगों के खाते में पंद्रह लाख रुपए मिलेगा। मिला?
नहीं नहीं ऐसा तो हम सुने नहीं है सर या आपसे अभी हम सुन रहे हैं हम नहीं सुने हैं। देखिए हम पहले ही बता चुके कि हम नेता नहीं हैं हम गांव के लेवल में काम करते हैं, आप लोग न्यूज़ देखते हैं, सारा पेपर पढ़ते हैं। हम लोग को पेपर पढ़ने के काम करने से तो फुर्सत नहीं है।
अच्छा देखिए,
पेपर कहाँ से पढ़ेंगे कि हम लोग को जानकारी होगा। वो पंद्रह लाख बोला कि पच्चीस लाख बोला।
इसी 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 जानकारी के लिए हम लोग यहाँ उपस्थित हुए थे और आप लोगों से विचार कर रहे हैं। हम ये किसी को नहीं बोल रहे हैं कि आप किसको वोट करिए, किसको सपोर्ट करिए, लेकिन जानकारियां रखना जरूरी है।
नहीं नहीं, वो तो बात जरूरी है सर।
क्या नाम है आपका?
जोगेंद्र सिंह।
अभी हम पीछे संजय जी से बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि अभी हम लोग शिक्षित नहीं है, जागरूक नहीं। कुछ लोग बोलते हैं, जो भाजपा विरोधी लोग हैं, वो बोलते हैं कि जहां लोग अशिक्षित हैं वहीं भाजपा का सीट सुरक्षित है। इसको आप जानते हैं?
हाँ, ये तो बात सही है। जहाँ
क्यों ऐसा लोग कहते हैं?
जैसे कि अशिक्षों में मोदी मोदी और राम राम चल रहा है, ये अशिक्षों में है। जो शिक्षित युवा हैं, चाहे आदिवासी हो चाहे हरिजन का हो, जहाँ शिक्षित हैं वहाँ मोदी जी को वोट नहीं कर रहे हैं। नहीं तो वो तो जानते ही नहीं है ना कि मेरे लिए क्या कर रहे हैं, मोदी सरकार क्या कर रही है, इसको बदलना चाहिए कि नहीं बदलना चाहिए, क्या ये अपना मैनिफेस्टो में सिर्फ तानाशाही ला रहे हैं, कहीं कुछ कह नहीं रहे हैं। मोदी सरकार तो कह नहीं रही है कि हम क्या करेंगे गरीब के लिए, अभी तक तो सिर्फ जय श्री राम का नारा लगा रही है, यही तो है उनका।
अच्छा, अभी पीछे हम बात कर रहे थे संजय जी से, उन्होंने कहा कि आ, मोदी जी को देखना है, देश देश को देखना है तो मोदी जी को देखना है। मोदी जी अभी नारा लगा रहे हैं अब की बार 400 पार। क्या उद्देश्य है इस नारे का, क्या उद्देश्य समझते हैं आप?
भरे मीटिंग में, अपने भाजपा के मीटिंग में उन्होंने कहा है कि 400 पार इसलिए हमको कीजिए क्योंकि बाबा साहब का संविधान बदलना है।
अच्छा, तो यहाँ अभी जिस प्रकार हम जान पा रहे हैं लोगों से और जानकारी हम हासिल किए, यहाँ जो बरवाडीह प्रखंड है, टोटल पंद्रह पंचायत है, लेकिन करीब करीब बोल रहे हैं कि 400 पार का नारा इसलिए लग रहा है कि संविधान बदल दिए जाएंगे।
ये मुख्य रूप से आया था, टीवी पर आया था।
तो संविधान ही वो जरिया है जो लोगों को आरक्षण दे रहा है। आरक्षण के जरिए यहाँ पे पंद्रह जो है मुखिया बने हुए, बारह मुखिया यहाँ पे हैं। उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे, खासकर मुखिया को?
महोदय जी, आपने जो यहाँ जो मीडिया के तहत लोगों तक पहुँचाने का जो काम कर रहा है, वार्ड कमिश्नर साहब ने कहा कि मैं अशिक्षित हूँ, मैं मोदी को सिर्फ जानता हूँ। उन्होंने अब एक शब्दों में कहा कि मैं एक अशिक्षित हूँ। अशिक्षा के कारण ही, अशिक्षा का कारण ही मोदी मोदी है। अब यहाँ देखिए आरक्षण है, आरक्षण नहीं रहता तो हम नहीं समझते हैं कि अशिक्षित लोग को कोई वार्ड कमिश्नर बनाता है, एक चीज़। दूसरा, हम नहीं समझते हैं कि रामचंद्र सिंह भी विधायक बन पाते हैं। हम नहीं समझते हैं कि यहाँ के मुखिया कोई आदिवासी बनता, क्योंकि हम यहाँ का ये गांव का तीन घर हैं आदिवासियों, वहाँ का पिछले बार मुखिया बने हुए थे। तो हम नहीं समझते हैं कि आरक्षण रहता नहीं रहता तो यहाँ के कोई मुखिया या कोई वार्ड कमिश्नर बनता। माने मेरा सोच है, मैं शिक्षित आदमी हूँ, तो ये मेरा सोच है। आरक्षण भविष्य के लिए, आने वाला भविष्य के लिए बहुत ज़रूरी है।
400 पार के जो आपने कहा था 400 पार तो, तो सीधे कहें कि 400 पार हमको करो और संविधान बाबा साहेब के संविधान को बदलना है, क्योंकि बाबा साहेब ने ही हम लोग के आरक्षित किया है, जैसे हरिजन आदिवासी ये सबको, क्योंकि हमसे लोग छुआते थे तो छुआते थे तो उन्होंने आरक्षण दे दिया कि बड़े लोग नौकरी करेगा, वहाँ एक चपरासी रहे जिसका छुआ हुआ पानी लोग पिए, ताकि धीरे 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 जब समाज बढ़ेगा समानता की ओर लोग बढ़ेगा, भेदभाव हाँ खत्म, धीरे धीरे खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। समानता की ओर बढ़े, भेदभाव जात पात का नफरत जो है वो खत्म हो।
अभी
तो अभी अभी आपसे एक सवाल और हम पूछेंगे, क्या लगता है जब अ, लोकतंत्र में विपक्ष का होना जरूरी है?
अब बहुत जरूरी है, तानाशाह हो जाएगी सरकार।
जो प्रजातंत्र है वो राजतंत्र में बदलने की कोशिश हो रही है।
जैसे 400 पार वो करना चाहते हैं मोदी जी, 400 पार जाना चाहते हैं, तो हमको जो जानकारी है कि दो तिहाई बहुमत उनको चाहिए किसी चीज़ को परिवर्तित करने के लिए। जैसे अभी तो दो तिहाई बहुमत नहीं था तो देश के बाद बहुत बड़ी बड़ी समितियाँ जिसमें नौकरी लगते थे, जैसे रेलवे, भेल कंपनी, सेल कंपनी, रेलवे में हम लोग के गरीब लोग बहुत बहाल होते थे, जीआरपी में या फोर्थ ग्रेड की नौकरी है जो गट्टी टारते हैं उसमें ज़्यादा आदिवासी हरिजन लोग हैं। तो जब ये बेच देंगे तो उनको 400 पार इसीलिए चाहिए कि उनको बेचना है, बेचना है, और अभी बेच नहीं पा रहे हैं, मनमानी नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि विपक्ष लोग हाला करने लग रहे हैं। अभी 400 पार कर जाएंगे तो विपक्ष का कोई महत्व नहीं रह जाएगा।
अच्छा, अभी जिस प्रखंड में हम लोग बैठे हुए हैं, बरवाडीह प्रखंड, ये आदिवासी बहुल प्रखंड है। इसमें हमने पहले ही बताया आपको कि पंद्रह ऐसे मुखिया जो है वो रिजर्व कैटेगरी से हैं और वो आदिवासी से बिलोंग करता है। आदिवासी जंगल का रखवाला होता है, आदिवासी जंगलों में रहना पसंद करता है। अभी आदिवासियों के हित में कोई फॉरेस्ट कानून ऐसा लागू हुआ है जो आदिवासी के हित के लिए हो?
अरे भैया, आदिवासियों के हित के लिए कहाँ हुआ? उन्होंने तो फॉरेस्ट जाने के लिए मना कर दिया मोदी सरकार कि आप जाओगे तो केस हो जाएगा। ये तो कानून लाया है उन्होंने, और नहीं विश्वास है तो नेट में मार के देख लीजिए।
मतलब आदिवासी के हित में वो कानून नहीं है।
नहीं है, नहीं है, नहीं है। पहले congress सरकार थी, चाहे जो बाबा साहेब ने लाया था, संविधान में लाया था कि भाई आदिवासियों के हक के लिए है, जंगल आदिवासियों का है, सी एन टी एक्ट लगाया था और छोटा नागपुर एक्ट लगाया था जिसमें आदिवासियों का जंगल पर अधिकार था। वहाँ लासा, महुआ, ये सब आदिवासी लोग हरिजन लोग चुनते थे। अब तो आप जंगल जाने के लिए मोदी सरकार मना कर रही है।
चलिए, आपसे बात करके मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
हम इनका विरोध नहीं।
आप लोग यहाँ आए, कुछ लोगों को सुलझा रहे थे। हम वार्ड सदस्य हैं, आ, क्या नाम है आपका?
जमुना से।
जमुना सिंह जी, आपके क्षेत्र में हम लोग उपस्थित हैं और आपके ही बिरादरी के कुछ लोग यहाँ जो आदिवासी हैं, ये भी चेरो आदिवासी हैं, यहाँ पर उपस्थित हुए। कुछ जानकारियाँ आप लोगों के भी साझा किए या फिर आप लोग को प्रेरित कर रहे थे क्या किसको वोट करना है, ऐसा कुछ तो नहीं था?
ना ना उसे बात नहीं
तो इनके बातों से क्या जानकारी आपको मिली आज?
इनका बात से जानकारी ही मिली सर कि मोदी सरकार मतलब भले अशिक्षा लोग जो उनको वोट दे सकता है, शिक्षित परिवार नहीं वोट दे सकता है। मतलब ये जैसा ही इन्होंने बोले हम वही आपसे।
तो इन, इनका कहने के अर्थ क्या है? अ- अशिक्षित लोग वोट क्यों कर रहे हैं और शिक्षित लोग वोट क्यों नहीं कर रहे हैं?
तो सिर्फ मोदी मोदी सर, कि मोदी, हाँ सिर्फ मोदी, इसके सिवा कुछ नहीं, तो मोदी बस।
तो अ, अभी कुछ कुछ ऐसा माहौल भी चल रहा है कि मोदी जी ही ने अ, हमको लगता है कि आज के पाँच साल पहले एक कानून बनाया है कि पंद्रह पचहत्तर के बाद जो है वो भाजपा से लोग रिटायर कर जाते हैं। तो मोदी जी भी पचहत्तर के होने वाले हैं। मोदी बोल रहे हैं कि मोदी को देख के वोट दिए। हो सकता है मोदी प्रधानमंत्री ना रहे तो अगला प्रधानमंत्री कौन होगा?
हो सकता है जोगी होगा।
है ना?
हाँ जोगी।
मतलब तो फिर मोदी को देख के क्यों वोट दें?
ये तो ये
मतलब ये सवाल है लोगों के लिए। नहीं, ये देखिए एक सवाल था लोगों के लिए। आ, आ, हमारे बीच देखिए गार्जियन भी उपस्थित है, हम इनसे भी बात करेंगे। आ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम भगवान प्रसाद गुप्ता जी है।
गुप्ता जी, आप बताएं कि इस अ, लोकतंत्र में इस जो माहौल चल रहा है, लोकतंत्र का महापर्व चल रहा है, क्या किस खेमे में लग रहा है ये वोट जाएगी इस बार चतरा लोकसभा चुनाव के लिए?
जी। देखिए, चतरा लोकसभा का तो अभी दो ही पार्टी जो है, एक congress एक bjp.
तो आप लोगों का मूड क्या है?
हम लोग का मूड है महागठबंधन की ओर हम हैं।
महागठबंधन क्यों?
जी।
महागठबंधन क्यों जरूरी है?
इसलिए कि भाजपा सरकार बहुत तानाशाही में है, हर चीज़ को वो अपने अंडर में करना चाह रहा है। चाहे जैसे मैं मान लिया आरक्षण का लोग कह रहा है, लोग सुन रहे हैं कि इसको समाप्त हो जाएगा, संविधान को बदल देगा।
जैसे, जैसे हम्म, हम्म,
बात भी सही है, हर आदमी को मनमानी कर रहे हैं।
हम्म,
जो उनका मूड में आ रहा है, जो दुश्मन है उसको जेल भेजो।
अच्छा,
हेमंत सोरेन पर कोई मने कुछ लगा नहीं आरोप और जेल में है, हाँ, जेल में है।
हाँ। मतलब आरोप सिद्ध नहीं हुआ लेकिन जेल में है।
केजरीवाल भी देखिए वैसी हो गया।
केजरीवाल जी भी,
इस तरीका से जो जो व्यक्ति गलत है वो तो जेल में रहेगा तो कोई बात नहीं है, जो सही व्यक्ति है उसको जेल में भेज दे रहा है। वो अच्छा काम कर रहा था हमारा jharkhand प्रदेश में और उसको जेल भेज दिया जा रहा है।
मतलब जो जनता के द्वारा चुनी गई सरकार थी उसको जेल भेज दिया जा रहा है ताकि जनता का जो काम हो रहा है धरातल पर वो ना हो।
हाँ जी जी जी, इसी तरीका से उसका तानाशाही चल रहा है।
तो ये आपका कहने का मतलब ये कि जो ता-, ये इस तरीके जनता से चुनी गई सरकार को जेल भेज रहे हैं ताकि जनता का जो काम हो ना हो, ये तानाशाही है।
ना हो। जी जी जी। और इससे खासकर हरिजन आदिवासी ज्यादा पीड़ित है,
और, और किन मुद्दों को? हम्म, हम्म।
हरिजन आदिवासी पिछड़ी।
तो उसके बावजूद भी तो यहाँ के लोग बोल रहे हैं कि हमको भाजपा में देना है, क्या करना है?
देखिए जिसको अब हम उसको हम तो समझा रहे हैं, चल तो हम तो समझाएंगे कि वोट उनको मत दीजिए, एक बार देखिए।
वैसे लोगों को क्या संदेश देंगे? क्यों?
इसलिए ना कि हम लोग दस बरस देख लिए, सुनील सिंह भाजपा ही से थे, एक बाजी भी उनका यहाँ दर्शन नहीं हुआ।
हम्म, हम्म, हम्म।
भगवान से दर्शन तो रोज हम मोड़ पर कर लेते हैं या घर में मंदिर है, पूजा पाठ करके फोटो पर भी गोड़ लाग ले रहे हैं, लेकिन सुनील बाबू का दर्शन ही नहीं हुआ अभी तक।
तो इस बार आप लोग लोकेलिटी को देख रहे हैं कि जो लोकल हो उसको देना है।
हाँ लोकल आदमी भी है और काम का आदमी है, आवाज़ उठाने वाला। हम लोग गरीब आदमी का संसद में जाएँगे तो आवाज़ उठाएँगे। हम लोग जंगल क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, फॉरेस्ट का भी इतना हम लोग के पास क्रस रहता है कि हमारा माल मवेशी अगर फॉरेस्ट में गया तो उस पर जुर्माना ठोकेगा, उसका चढ़ जाएगा तो हम लोग को नहीं मिलेगा उतना मुआवजा जितना मुआवजा मिलना चाहिए। हम लोग गरीब किसान है, जंगल से सटे हुए हम लोग खेत है, लेकिन उसका मुआवजा अच्छा तरीका से नहीं मिल पाता है। और यही भाजपा ही के लोग सरकार में जो पूर्व में विधायक थे, इन्हीं लोग लिख के दे दिया, इधर से बस्ती जंगल से हटाओ, जो अभी आपको नदी पार में बस रहा है, डुबलगंज कहते हैं, उधर से लाटू कुजरुम लात बरखेता से न पर जंगली क्षेत्र से आदमी को हटा के बसा रहा है फॉरेस्ट वाला। ये कानून बना दिया भाजपा वाले विधायक। सरजू राय भी पहले भाजपा में थे और इसके पहले हरिकिशन जी थे, ये लोग दोनों साइन कर दिया बेतला, हाँ फॉरेस्ट एक्ट में कानून बनना चाहिए।
हम्म, फॉरेस्ट एक्ट कानून बनना चाहिए।
उसी के चलते देखिए अभी छिपा तो रेलवे लाइन था, वो नहीं थट जा रहा है, रुक गया।
अच्छा, हम अपने चैनल के जरिए से भी ये निवेदन करेंगे इस चतरा लोकसभा चुनाव के जो बरवाडीह प्रखंड के जो जनता है उनसे कि आप अपने नेता का चुनाव करें जो आपके क्षेत्र के लिए और आपके लिए कानून बना सके।
काम हो, काम करो।
इस लोकतंत्र के जरिए अपने पाँच साल आने वाले क्षेत्र के लिए करें और अपने बच्चों के भविष्य के लिए करें।
हाँ देखिए, सबसे पहली बात तो आप इस बात को समझ लें और हम सभी जो इस चैनल के माध्यम से जो हमारे दर्शक होंगे उनके लिए भी मैं कहना चाहूँगा कि भूमि बैंक में जो भी ज़मीनें जा रही हैं वो सभी भूमि जो है आज से एक हज़ार वर्ष पूर्व हमारे जो गरीब आदिवासी दलित परिवार के लोग जो थे उसे जंगल को झाड़ी को साफ सुथरा करके जो गरमजरुआ भूमि बैंक में जो हुआ है उसको गरमजरुआ भूमि कहते हैं। गरमजरुआ भूमि जो हमारे पूर्वज लोग झाड़ी जंगल को साफ करके जोतने कोड़ने के लायक बनाया, आज के बीच में जो हमारे केंद्र की जो congress की सरकार थी वह सरकार जैसे इससे भूमि जंगली जैसे गरमजरुआ भूमि का जैसे बंदोबस्ती करके और गरीब परिवार को उसको उसका हक अधिकार को दिया, उसी हक अधिकार को यानी कि गरीबी को और गरीब को और गरीब बनाने के षड्यंत्र से bjp की सरकार जो है उस पूरे भूमि को जो आदिवासियों के लिए दिया गया था ज़मीन, उस भूमि को जो है सो वह अथी भूमि बैंक के नाम माध्यम से वो अपने कब्जे में कर ली और उस सारे ज़मीन को जो है सो अडानी और अंबानी जैसे बड़े बड़े कंपनियों के बीच में हस्तांतरित करेगी और वहाँ पर जो है से गरीब को जो है सो और गरीब बनाने का प्रयास कर रही है।
तो मतलब आप साफ शब्दों में ये कह रहे हैं कि जो अमीर लोग हैं उनको ये भूमि दे करके जो यहाँ की आदिवासी हैं, जो दलित है, जिनको भूमि पट्टा मिला था या वन पट्टा मिला था, उसको उस तरीके से खत्म कर देने की साजिश है।
हाँ हाँ एकदम पूरा ही तो समझ है कि सरकार जो है, देखिए bjp की जो सरकार है, आप देखिए, आप देखेंगे तो उसने वादे जो किए थे एक भी वादे पूरा नजर नहीं आया। आप कहीं भी देख लीजिए, किसी भी वादे को, चाहे वो पंद्रह लाख सभी के खाते में आने की बात हो, या दो करोड़ रुपया सालाना नौकरी देने की बात हो, या महंगाई कम करने की बात हो, जो महंगाई सत्तर साल में नहीं हुआ वह महंगाई मात्र दस साल में बढ़ गया। यह सोचने की बात है, समझने की बात है। तो आप इस बात को जान लीजिए कि यहाँ के जो गरीब को उजाड़ कर कबाड़ कर फेंकने का जो षड्यंत्र है, यहाँ यहाँ के जो गरीब लोग हैं, जब भी हमारे जो आ, आप जो सवाल कर रहे थे यहाँ के जनप्रतिनिधि संजय सिंह जी से, संजय सिंह सबसे पहले बोले कि सत्तर साल में जैसे congress सरकार गरीब को गरीब ही रहने दी, मतलब कुछ नहीं काम की। लेकिन उसके बाद अंतिम ये भी कह रहे हैं कि हम बहुत गरीब हैं, पढ़े लिखे दस साल बीत गए आपके bjp सरकार को, उसके बाद भी कहते हैं कि हम गरीब हैं। दस सत्तर साल congress के सरकार थी तब वो कहते हैं कि हम गरीब हैं। तो आप दस साल के बाद भी फिर congress bjp को ही क्यों चुनना चाहते हैं? क्योंकि आप जब देखेंगे कि जब सरकार आई थी तो उसे महंगाई को कम करना चाहिए था। जो गैस सिलेंडर साढ़े तीन सौ में मिलता था, आज वह गैस सिलेंडर गैस जैसे साढ़े बारह सौ में मिल रहा है, बारह सौ में मिल रहा है। कहाँ महंगाई कम हुआ? जो पा-, पाँच किलो
मतलब कहीं ना कहीं महंगाई है वो बढ़ी है,
एकदम महंगाई दुगनी चरम स्थिति में बढ़ी है, दुगनी बढ़ी है।
मेरा नाम शंभू मिस्त्री है।
क्या लग रहा है इस बार यहाँ के जो कुटमू के लोग हैं वो क्या परिवर्तन के दौर पे हैं या फिर जो पुराने सांसद थे उन्हीं को चुनना है?
अभी तो विचार उसी का है, पुराने सांसद का।
हाँ, तो आपने बोला कि देश के लिए काम अच्छा हो रहा है, मानते हैं। यहाँ के लिए, यहाँ के सांसद थे, यहाँ के लिए उन्होंने क्या किया? कुछ दो तीन काम
यहाँ के लोग तो ऐसा कच करता है नहीं, जाके कोई लेबे नहीं किया। बाहर के था वो, बाहर ही चला गया, से वो आया नहीं
कोई ले भी नहीं, मतलब कार्यकर सांसद का, सांसद का शिकायत नहीं, यहाँ के कार्यकर्ता काम नहीं ले पाए।
ना, वो बाहर जीत के चला गया, से बाहर ही रह गया।
चलिए
कहाँ होगा यहाँ नहीं होगा, विकास हो नहीं देखता यहाँ।
चलिए चलिए, हम अभी बात कर रहे थे बरवाडीह प्रखंड के बेतला पंचायत का ये कुटमू ग्राम से, जो आदिवासी रिजर्व एरिया है, आदिवासी बहुल एरिया है, और इनका विचार जान रहे थे कि इस बार वोटिंग किधर होगी, इस बार चतरा लोक चतरा संसदीय क्षेत्र से किसको सांसद बनाने का विचार था। यदि आप हमारे चैनल को देख रहे हैं और खबरें अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। खबरें अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम व पब्लिक ऐप पर द न्यूज़ रेवोल्यूशन लिखकर सर्च करें।